नमस्कार दोस्तों, मैं Ankit Verma एक बार फिर से स्वागत करता हूं आपके अपने channel Ankit Verma all HP notification में। तो दोस्तों, जैसा कि आप थंबनेल पे देख ही चुके हैं कि अभी की जो आज की ताज़ा खबर ब्रेकिंग न्यूज़ है कि हिमाचल प्रदेश में कोरोना कर्फ्यू के दौरान जो है हिमाचल प्रदेश में जो है बसों में सवारियां जो है वो ली जा रही थी। तो कहाँ सवारियाँ जो है ये ली जा रही थी, फिर क्या हुआ, पूरी जानकारी मैं आपको इस वीडियो में देने वाला हूँ। तो वीडियो पर एंड तक बने रहिए। अगर आपने अभी तक वीडियो को शेयर नहीं किया है तो वीडियो को शेयर कर दें और चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। जिन्होंने चैनल को सब्सक्राइब कर लिया वो साथ में बेल आइकन को दबा लें ताकि आप तक मेरी हर नोटिफिकेशन सबसे पहले पहुंच सके। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को जो है शुरू करते हैं। तो देख सकते हैं आपकी कोरोना कर्फ्यू में सवारियां लेकर बिहार जा रही बस पकड़ी, आरटीओ ने काटा चालान। तो हिमाचल प्रदेश से जो है सवारियां लेकर बिहार जो है वो कोरोना कर्फ्यू में बस जा रही थी। तो कोविड नाइन्टीन के चलते लगाए कर्फ्यू के बीच सड़क पर दौड़ती सवारियों से खचाखच भरी एक निजी बस को आरटीओ ऊना की टीम ने स्थानीय सब्जी मंडी के पास पकड़ा है। यह बस कांगड़ा जिला से होते हुए ऊना पहुंच गई और बिहार और यूपी को जा रही थी। इसकी सूचना जैसे ही प्रशासन के पास पहुंची तो आरटीओ ऊना को इस बस को रोकने और कार्रवाई करने का निर्देश दिया गया। आरटीओ ऊना आरसी कटोच पर आधारित टीम ने बस को सब्जी मंडी के पास रोक लिया। इस बस के चालक, परिचालक या सवारियों के पास जो है कोई ट्रैवलिंग पास या परमिट मौजूद नहीं था, जिसके चलते आरटीओ ऊना ने कार्रवाई को अमल में ला दिया है। जानकारी के अनुसार प्रशासन को सूचना मिली कि एक बस सवारियां लेकर ऊना की ओर जा रही है। इसके बाद आरटीओ आधारित टीम ने ऊना में बस को रोक लिया। पूछताछ में पाया गया कि उक्त बस कांगड़ा जिले से आई है और बिहार और यूपी जा रही है। इसमें कुछ सवारियां कांगड़ा जिले से भरी गई, जबकि कुछ सवारियां ऊना जिले के दुसाड़ा से बिठाई गई। इस बस का आरटीओ ऊना ने चालान किया है और आगामी कार्रवाई पुलिस के हवाले कर दी है। तो इस प्रकार देख सकते हैं आप हिमाचल प्रदेश में जो है वो कांगड़ा और ऊना डिस्ट्रिक्ट से जो है वो बिहार और यूपी जो है वो सवारियां जो है ली जा रही थी, जिसमें ऊना में जो है वो बस पकड़ी गई और चालान काटा गया और बस को पुलिस के हवाले कर दिया गया। तो दोस्तों, ये थी आज की ताज़ा खबर ब्रेकिंग न्यूज़। अगर आपने अभी तक वीडियो को शेयर नहीं किया तो वीडियो को शेयर कर दें और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें ताकि आप तक मेरी हर नोटिफिकेशन सबसे पहले पहुंच सके। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।